आज की हमारी हल्दी रेसिपी है पालक अलो की सबची पालक को हम कई तरीके से बना सकते हैं लेकिन आज हम बच्चों के पसंद के हिसाब से उसे अलो के साथ मिक्स करके बनाएंगे और यह नूट्रिशियस भी है और टेस्ट वाइस भी अच्छी रहेगी तो देखें हमारे इ अच्छी तरीके से दो तीन पानी में बहुत ज़रूरी है साथ में मैंने फ्रोजन मटर यूज किया है कैरट ओनियन टोमाटो ग्रीन चिली और गार्लिक स्मॉल कट करके यूज किया है आप इसे ग्राइंड करके भी यूज कर सकते हैं अब मैंने एक कडाई ली जिसमें मैं तो स्पून ओल यूज करूंगी आप इसे टेस्ट वाइस घी में भी बना सकते हैं या इसे ओलिव ओल भी यूज कर सकते हैं हमें ज्यादा ओल नहीं यूज करना है इसलिए हम कमी ओल में बनाएंगे अब मैं इसमें सबसे पहले आलू डाल गेंगी और आलू को पतने के लिए सोड़ा सा इसे हिला देते हैं और इसमें हम अपना कैरट ड़ते हैं साथी में मैं इसमें गार्लिक यूज करूंगी गार्लीक अब मुझाने इसमें इसमें फ्रोजन मटब यूज करूंगी अब इसमें कवर करके दो मिनेट के लिए रख दूँगी जिसे यह पख रहे चलिए ओपन करके देखते हैं ऐसे अब इसे फूरा अच्छी तरीके से नहीं गला है लेकिन मीडियम मीडियम गल चुका है इतने में हम लोग अब इसमें ओनियन यूज़ करेंगे मैं इसमें ज्यादा ओनियन नहीं टाल रहे हूं क्योंकि ज्यादा ओनियन से थोड़ा मीठा टेस्ट आने लगता है तो हाफ ओनियन हम इसमें यूज़ कर रहे हैं और साथ में ही थोड़ी सी हरी मिर्चे बच्चों के इसाब से हम बिर्च कम ज्यादा कर सकते हैं अपने टेस् अब प्याज डालकी हम इसे थोड़ा ओपन करके भून लेते हैं इसे वन मिनिट के लिए हम लोग ओपन करके भूनते हैं अब इसमें मैं पालक डालूँगी और टमाटर डालूँगी अब इसमें मैं मसाले यूज करते हूं थोड़ी हवदी थोड़ी रचली 1 स्पून सॉल्ट और थोड़ा सा कोरियंडर पाउडर और 1 अब स्पून आम चूर यह ड्राय मैंगो पाउडर अब इससे मिक्स करके हम लोग दो मिनिट के लिए धखके रखेंगे अब इससे कलर इतना सुन्दर आ गया है और यह बनने के बाद बहुत हल्दी भी है और टेस्टी भी लगेगी आप इससे कवर कर देती हूं मैं और फाइव मिंच के लिए इससे पकने देते हैं पालक अच्छी तरीके से पक जाए मेडियम अच पर यह देखिए अब यह हमारी पालक अलो की सब्ची रेडी हो गई है अब यह काफी कलर्फुल है और काफी हल्दी है जो बच्चे शॉंक सिखाएं चैन बचमारी तरीक whip थम्मारी कातारी का थेलों के अमारे जगया है त WR आम से सा रूंक से पक्रफारी के डिलोंग सा च्रिट है और पासे Nomी एम जे तका बफारी के ट्राब मैं टासे लिए उमार से ख। की बंड को जाएओड इर आस है